को पत्र लिखा है। इस वक्त की बड़ी जानकारी, S Y L विषय के विवाद को हल करने के लिए यह पत्र लिखा गया है हरियाणा के मुख्यमंत्री की ओर से। पंजाब के चीफ मिनिस्टर को मिलना जरूरी है, इस विवाद का हल करने के लिए मुलाकात जरूरी है, बातचीत करनी जरूरी है। यही लबोलुबाब है मुख्यमंत्री मनोहर लाल के इस पूरे पत्र का। बड़ी खबर, अहम जानकारी। गौरतलब है कि किस तरह से बीते दिनों सुप्रीम कोर्ट की ओर से एक बड़ी टिप्पणी की गई और कहा गया कि केंद्र सरकार मध्यस्थता करे, दोनों राज्य मिलकर बातचीत करें और इस पूरे विवाद का समाधान निकाला जाए। कई दशकों से चला आ रहा है। S Y L के निर्माण की उन्होंने जल्द उम्मीद भी जताई है। मुख्यमंत्री ने यह पत्र लिखा है पंजाब के C M को, S Y L का मुद्दा हल करने के लिए तैयार हैं, कह रहे हैं हरियाणा के C M पंजाब के मुख्यमंत्री से फिर बैठक को तैयार हैं। पंजाब में S Y L के जल्द निर्माण की भी उन्होंने उम्मीद जताई। बड़ी खबर, अहम जानकारी, जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट की ओर से बड़ी टिप्पणी सामने आई थी पंजाब सरकार के लिए, हरियाणा सरकार के लिए और खासतौर पर केंद्र सरकार के लिए कि दोनों राज्यों को मिल बैठकर इस बातचीत का समाधान करे और इसके लिए केंद्र सरकार मध्यस्थता करे। लेकिन गौर करने वाली बात यह है और जो बड़ा सबसे बड़ा सवाल है इस पूरे समस्या के समाधान के जो आड़े आता है वो ये है कि किस तरह से बातचीत आगे बढ़ेगी। चूंकि पंजाब का अपना एक स्ट्रांग पॉइंट जो उसे मानते हैं कि पानी नहीं है, ऐसे में नहर का निर्माण किस लिए किया जाए। दूसरी तरफ हरियाणा लगातार ये कहता है कि ये उसकी जरूरत है पानी मिले और साथ साथ पानी को लेकर बाद में बातचीत की जा सकती है, लेकिन सबसे पहले एक नहर तो तैयार हो। ये लगातार हरियाणा की डिमांड रही है, मांग रही है। और प्रोफेसर विदु रावल जी हमारे साथ जुड़ गए हैं, बी जे पी प्रवक्ता। विदु रावल जी, बहुत स्वागत है आपका जनता टीवी पर।
धन्यवाद जी।
विदु रावल जी, जिस तरह से हरियाणा के C M ने ये जो चिट्ठी लिखी है पंजाब के मुख्यमंत्री को, इसे आप किस तरह से देखते हैं? क्या आपको लगता है पंजाब का जो स्टैंड है और अभी तक जो कुछ हुआ इस पूरे मामले को लेकर, इस चिट्ठी के बाद उसमें किसी तरह का बदलाव आएगा?
देखिए, हरियाणा के अंदर जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, मनोहर लाल जी मुख्यमंत्री बने, तब से हरियाणा ने एक बहुत लंबी, एक बहुत कठिन, एक बहुत बड़ी लड़ाई जो है बड़े परिश्रम से मनोहर लाल जी ने लड़ी है। और उसी के नाते आज हम दहलीज पर बैठे हैं कि किस प्रकार से S Y L का पानी हरियाणा की किसानों को मिल पाए, S Y L नहर खुदे और उसके बाद हरियाणा का जो पैंतालीस प्रतिशत हिस्सा त्राहिमाम कर रहा है इस पानी के बिना, उस पानी को वहां तक किसान तक पहुंचाया जा पाए, जो S Y L Haryana की लाइफलाइन बने। उसी संदर्भ में जो है जिस प्रकार से प्रेसिडेंशियल रेफरेंस पर थे, हम बैठे हुए थे, दस साल तक कांग्रेस की सरकार रही, केंद्र में कांग्रेस की सरकार रही, हरियाणा में कांग्रेस की सरकार रही, पंजाब में, उसके बाद भी एक भी सुनवाई नहीं हुई थी।
जी
मनोहर लाल जी के तीव्र प्रयासों के कारण जो है पहले सुनवाई हुई और उसके बाद डेढ़ साल में नतीजा भी लेकर आए अपने आप।
जी।
अब एग्जीक्यूशन का मामला है, उसमें भी जिस प्रकार से आ, हमारे पहल रही है, उस नाते से मुझे लगता है कि हर ये छोटे छोटे जो माइलस्टोन्स हैं इनको याद किया जाएगा जब S Y L की जो लड़ाई हम जीत चुके होंगे, और उसके बाद इन इन सारे माइलस्टोन्स को याद किया जाएगा कि किसमें हमने कब कब सर्व मंडलीय गठबंधन, सर्व मंडलीय नेताओं को लेकर हमने कहाँ पर राष्ट्रपति जी से मुलाकात की, राजनाथ जी से की, नितिन गडकरी जी से की, किन किन बैठकों में हमने क्षेत्रीय बैठकों में क्या क्या बात रखी, हमारे वकील जो हैं जो हैं एडिशनल एडवोकेट जनरल जो हैं और जो हमारे सॉलिसिटर जनरल हैं उन्होंने किस प्रकार से हरियाणा का पक्ष रखा, इन सब को जो है।
हम्म जी। हम्म रावल जी, ये त, जी जी माफी के साथ टोक रहा हूं सर आपको, ये तमाम बातें यही हैं, कारण तो यही था सवाल का कि आपको लगता है कि इसका प्रभाव पड़ेगा पंजाब के मुख्यमंत्री पर। मैं लौटता हूं आपके पास, सुखबीर तंवर जी जुड़ गए हमारे साथ, आम आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता। तंवर साहब, आपका भी बहुत स्वागत है जनता टीवी पर।
शुक्रिया।
हरियाणा के सीएम ने चिट्ठी लिखी है पंजाब के मुख्यमंत्री को, भगवंत मान को, और कह रहे हैं कि मिलना जरूरी है, बातचीत के जरिए ही समाधान होगा। आप इसे किस तरह से देखते हैं?
देखिए, मुख्यमंत्री हरियाणा ने जो चिट्ठी लिखी है, अच्छी बात है चिट्ठी लिखी है, लेकिन चिट्ठी लिखने से पहले हरियाणा के मुख्यमंत्री को हरियाणा प्रदेश की जनता को ये भी जवाब देना चाहिए। दो हज़ार सोलह में जब उच्चतम न्यायालय का निर्णय आया था और उसके बाद एक सर्वदलीय कमेटी का गठन हुआ था, सर्वदलीय कमेटी के गठन के बाद आज तक एक सेकंड का समय प्रधानमंत्री जी से नहीं ले पाए, इसकी भी चर्चा करनी चाहिए।
हम्म
इसके अलावा दो हज़ार उन्नीस में प्रधानमंत्री जी ने हरियाणा में आके कहा था कि हम पाकिस्तान को जाने वाला पानी रोक देंगे और हरियाणा और राजस्थान की प्यास बुझाएंगे।
हम्म
उसके बाद उस पर कोई काम हुआ हो तो वो बता दें। इसके अलावा <clears throat> जिस प्रकार से अरविंद केजरीवाल जी ने एक निवेदन किया था कि प्रधानमंत्री जी मुझे समय दे दे, चाय पे बुला लें, मेरे पास हल है।
हम्म
तो आखिर ऐसी कौन सी विषय है जो प्रधानमंत्री जी इसको हल नहीं करना चाहते?
जी
निश्चित तौर पे जिस तरह से अभी बात चल रही थी, कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी दोनों की आ, केंद्र में भी, हरियाणा में भी, पंजाब में भी, और इसी तरह से सरकारें रही हैं, लेकिन कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी ने इस विषय को कैंसर का रूप बना दिया है।
जी ठीक है रावल जी, आप आप गिना रहे थे कि जब ये नहर कर जी जी राव जी ठीक, मैं लौटता हूं तंवर साहब, लौटता हूं।
इनकी विफलता है, निश्चित तौर पे विफलता है, और इस विफलता को स्वीकार करना चाहिए। और चूंकि मैटर, सुनिए मेरी बात,
आपकी इस टिप्पणी का जवाब एक बार ले लेते हैं तंवर जी, आपकी इस टिप्पणी का जवाब जरूरी है।
मैं मेरी मेरी बात पूरी नहीं हुई भाई।
आ, जी जी जी
देखिए, इस पे जो अब मामला सुप्रीम कोर्ट में है, जिस प्रकार के सुप्रीम कोर्ट के एग्जीक्यूशन के आदेश हैं, केंद्र सरकार भी बाध्य है और दोनों प्रदेश सरकार बाध्य है।
हम्म
निश्चित तौर पे केंद्र सरकार अपनी जिम्मेदारियों को निर्वहन करने में पूर्णतः विफल रही।
लेकिन तंवर साहब आपने भी तो वही काम किया ना, आपने भी बॉल सीधा फेंक दी बीजेपी के पाले में। तंवर साहब आपने भी तो वही काम किया ना, आपने भी बॉल सीधा बीजेपी के पाले में फेंक दी, आपने भी तो अपनी जिम्मेदारी को नहीं, ठीक है मैं लौटता हूं, रावल जी इस पर जवाब देंगे।
नहीं, हमारे पास हम केंद्र में नहीं है ना, हम केंद्र में नहीं है, केंद्र सरकार की जिम्मेदारी है।
रावल जी, आप गिना रहे हैं कि नहर तैयार होगी और उसके बाद तमाम चीजें याद रखी जाएंगी, लेकिन तंवर साहब कह रहे हैं कि भाजपा हरियाणा में है,
आ, जी
ये भी याद रखा जाएगा, जो विफलताएं ये भी याद रखी जाएंगी।
केंद्र में भाजपा है, उसके बावजूद भी बातचीत नहीं हो पाई केंद्र सरकार की ओर से।
आ, मैंने सुनी आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता की बात, उन्होंने तीन जो है चूक कही अपनी बात कहते हुए, तीन तथ्यात्मक चूकें हैं। पहली बात तो उन्होंने ये जिक्र किया कि ये उच्चतम न्यायालय का जो फैसला आया था वो फैसला आया था प्रेसिडेंशियल रेफरेंस पर, उसके एक महीने के अंदर अंदर एग्जीक्यूशन हमने फाइल की। तो पहली बात तो ये कि वो फैसला जो है वो एग्जीक्यूशन का नहीं था, वो प्रेसिडेंशियल रेफरेंस का था, जो वाटर ट्रीटमेंट
जी हम्म
हम उस पर बात नहीं कर रहे, सर्वदलीय कमेटी का गठन क्यों किया गया था
वाटर ट्रीटी जो है, एक बीच बीच में मत बोलिए, अनपढ़ों
एक एक करके एक एक
फिर?
का परिचय मत दीजिए, बीच में मत बोलिए।
करके तंवर साहब आता हूं जी।
नहीं नहीं, मैं पूछ रहा हूँ, सर्वदलीय कमेटी के गठन का क्या औचित्य था?
मैंने मैंने नोट किया ना, आपने आपने चूक की, मैंने नोट किया ना, अब आप मैं जो बोल रहा हूँ उसको नोट करो और
प्रधानमंत्री जी समय लेने का क्या औचित्य था, वो भी बता दें फिर।
तंवर साहब तंवर साहब एक एक सेकंड, तंवर साहब एक सेकंड जी।
मेरा जवाब देने। अरे भाई चूक, आप चूक कर रहे थे, मैं बीच में थोड़ी टोक रहा था, मैंने वेट किया अपने इंतजार ताकि गिन गिन कर आपको चूक बताऊं।
रावल, रावल जी पूरी बात करेंगे जी। रावल जी बात पूरी कीजिए अपनी
एक तरफा नहीं चलेगा ना।
पहली बात, अरे बीच में मत बोलिए, बीच में मत बोलिए। दूसरी उन्होंने चूक की जब उन्होंने ये कहा कि
जी।
चूक नहीं, सच्चाई है।
इस, अरे भाई बीच में
चूक की चूक की क्या होती है
नहीं नहीं
मत बोलो, मूर्ख
चूक?
नहीं
मूर्खता का
क्या चूक होती है?
नहीं रावल जी
परिचय मत दो।
चूक की, अरे आपको टोकना चाहिए, आप एंकर हैं।
और तंवर साहब प्लीज, आप, आप दोनों से रिक्वेस्ट है, प्लीज आप दोनों से रिक्वेस्ट है, विवाद नहीं, विवाद का समाधान करना है सर।
नहीं, चूक क्या,
बातचीत में
भाई मैं
चूक क्या होती है? कोई चूक नहीं है,
अगर विवाद आ जाएगा तो समाधान तो
एक बार एक बार क्या मैं अपनी
तर्क
बहुत दूर की बात है
बात रख
की बात है।
ना।
सकता हूँ क्या जनता टीवी के
ठीक है जी,
क्या सर्वदलीय कमेटी का गठन नहीं हुआ?
जनता टीवी के दर्शकों पर?
प्रधानमंत्री जी से मिले क्या?
अरे भाई गलत बोल गए हैं, उनको
ठीक है
चूक
जानकारी नहीं है,
ठीक है रावल जी और तंवर साहब, माफी के साथ आप दोनों को रोकना पड़ेगा।
चूक तो आपने कही है, आप अपनी
आ, समय इतना ही था, बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
जानकारी नहीं है। केजरीवाल जैसे केजरीवाल।
तो बड़ा सवाल यही है कि आखिरकार इस पूरे विवाद का समाधान कैसे होगा और जो चिट्ठी यहां पर लिखी गई है उसका जवाब किस तरह से पंजाब के मुख्यमंत्री देते हैं, बड़ा सवाल रहने वाला है। इस बीच नूह।